गुड मॉर्निंग बच्चों। चलो तो आज हम लोग चैप्टर फोर, ठीक है ना, Chemical Bonding जो है, जो कि Class 11 का बहुत ही इम्पोर्टेंट चैप्टर है, उसको डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो शुरू से आप एकदम अच्छे से अपनी नोट्स को बनाए रखो। ये मेरी नोट्स जो है उसी में मैं डिस्कस करूँगा, तो आप you can easily take screenshots of it and you can refer it, right, and as well as you can understand this video by playing it all together. चलो ठीक है, तो सबसे पहले Chemical Bonding है ना। अभी तक हम लोग क्या पढ़े थे कि इंडिविजुअल एटम के बारे में बात कर रहे थे, अभी हम लोग कुछ बॉन्डिंग के बारे में बात कर रहे हैं। तो बॉन्डिंग का मतलब होता है कि दो एटम जो होते हैं, दो एटम होते हैं, उनके बीच में, उनके बीच में कुछ बॉन्डिंग जैसा हो, राइट। तो अभी दो एटम के बीच में बॉन्ड होते हैं ना, उसी को हम बोलते हैं प्राइमरी बॉन्डिंग, राइट। अच्छा, और ये सेकेंडरी बॉन्डिंग क्या होता है फिर? भाई सेकेंडरी बॉन्डिंग का मतलब होता है दो मॉलिक्यूल्स के बीच का, दो मॉलिक्यूल्स के बीच का। मान लो कि ये एक पानी है, पानी का मॉलिक्यूल्स कुछ ऐसा होता है, है ना। और अभी इन दोनों के बीच का ये जो बॉन्ड है, इसको क्या हम बोलेंगे बेटा? इसको हम बोलेंगे इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड। और इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड को हम सेकेंडरी बॉन्ड्स भी बोला जाता है, राइट। तो inter atomic bond, inter atomic bond यानी कि दो एटम के बीच का बॉन्ड, एंड इंटरमॉलिक्यूलर बॉन्ड यानी कि सेकेंडरी बॉन्ड। अच्छा, तो प्राइमरी बॉन्ड यानी कि इंटर एटॉमिक बॉन्ड जो होते हैं वो तीन टाइप के होते हैं। एक होता है आयनिक, एक होता है कोवेलेंट, एक होता है कोऑर्डिनेट बॉन्ड। भाई आयनिक बॉन्ड का मतलब होता है, सपोज कि मान लो कि एक ए एटम है और यहाँ पे एक बी एटम है। अच्छा, इसके पास एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन है और या इसके पास टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन है, ऐसा मान लो। अच्छा, अभी दोनों को ही नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन पाना है तो क्या करेगा, ये जो है वो अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा। अगर इसको दे देगा तो क्या हो जाएगा, ये ए हो जाएगा, ए प्लस हो जाएगा और ये इसका नोबल कॉन्फ़िगरेशन मिल जाएगा। और ये क्या हो जाएगा, बी माइनस हो जाएगा। लेकिन इसके पास अभी क्या हो जाएगा, दो इलेक्ट्रॉन, जो एक इलेक्ट्रॉन बाकी था वो दूसरा इलेक्ट्रॉन भी आ जाएगा और अभी इसके पास टोटल आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे। यानी कि अभी इन दोनों का ही, ए और बी दोनों का ही ऑक्टेट जो है वो एकदम कंप्लीट है। यानी कि अभी क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन इसने डोनेट किया हुआ है, ए ने बी को डोनेट किया हुआ है, इसके बीच में कौन सा बॉन्ड आएगा, डोनेट की वजह से आयोनिक बॉन्ड आएगा। लेकिन सिमिलरली अगर ए एंड बी, मान लो कि ए के पास एक इलेक्ट्रॉन है एंड बी के पास भी यहाँ पे एक ही इलेक्ट्रॉन है, ऐसा करके कुछ है, मान लो कि मतलब कि ए और बी दोनों को ही एक एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो क्या करेंगे भाई, तो एक काम करते हैं, ये दोनों बोलते हैं कि हम लोग आपस में ये दो इलेक्ट्रॉन्स को शेयरिंग कर लेते हैं। क्या कर लेते हैं, शेयरिंग। तो अगर इलेक्ट्रॉन्स का शेयरिंग होता है, यानी कि ये दो इलेक्ट्रॉन्स जो है वो दोनों के ही है, दोनों के ही मतलब ये जो इलेक्ट्रॉन है वो इसका भी है और ये जो इलेक्ट्रॉन है वो इसका भी है। यानी कि अभी पर्टिकुलरली ये जो दो इलेक्ट्रॉन है वो शेयर्ड हुए हैं। यहाँ ऊपर वाले आयनिक बॉन्ड में क्या था, डोनेट हो गए थे, है ना, अभी ए को नहीं चाहिए थे, एक्स्ट्रा थे, इसलिए। चलो तो ये एक बात हो गई। चलो, और अगर, अगर दो इलेक्ट्रॉन्स जो बॉन्ड में होते हैं वो दोनों ही इलेक्ट्रॉन अगर किसी एक ने दिए हुए हैं, जैसे कि अगर ऐसा होता है, ये बॉन्ड बना है बीच में, अभी ये बॉन्ड में इसलिए बना है क्योंकि ये जो दो इलेक्ट्रॉन थे वो दोनों के दोनों इसने दिए हैं, बी के पास कुछ था ही नहीं, तो ऐसे टाइप को बॉन्ड को हम बोलते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड। क्या बोलते हैं? कोऑर्डिनेट बॉन्ड, यानी कि दोनों इलेक्ट्रॉन अगर किसी एक ने शेयर किया हुआ है तो दोनों इलेक्ट्रॉन शेयर करना, इसको हम इलेक्ट्रॉन का लॉन पेयर डोनेट कर, शेयर करना भी बोलते हैं, तो इसको भी हम कोऑर्डिनेट बॉन्ड बोल सकते हैं। ठीक है, तो प्राइमरी बॉन्ड्स का टोटल तीन पार्ट हमने पढ़ लिया अभी तक। क्या पढ़ा भाई हमने? पढ़ा है कि, I am sorry, हमने पढ़ा है कि इंटर एटॉमिक बॉन्ड जो होते हैं वो तीन टाइप के हैं, जो कि सबसे स्ट्रॉन्ग होता है आयनिक बॉन्ड, उसके बाद है कोवेलेंट बॉन्ड एंड इसके बाद होता है कोऑर्डिनेट कोवेलेंट बॉन्ड। अच्छा, ये बॉन्ड जो होते हैं वो दो आयंस के बीच में होते हैं, जैसे कि हमने अभी अभी देखा था कि A plus and B minus के बीच में, राइट। अच्छा, और वो बहुत ही स्ट्रांग होते हैं, वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की वजह से, यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव की वजह से होते हैं, जैसे कि एन ए सी एल में होता है, ठीक है ना। और इसमें lattice energy जो होती है वो रिलीज़ होती है, राइट, बॉन्ड फॉर्म होने के लिए। अभी lattice energy क्या होती है वो हम शांति से देखते हैं। बेसिकली ये, ये होती है कि अगर दो आयंस होते हैं ना बेटा, तो वो दो आयंस जो होते हैं जब कंबाइन होते हैं और ए बी मॉलिक्यूल बनाते हैं, आयनिक बॉन्ड बनाते हैं, तो उस टाइम पे एनर्जी रिलीज़ होती है, उसी को बोलते हैं lattice energy, है ना। तो आयनिक बॉन्ड फॉर्म होने के लिए जो एनर्जी रिलीज़ होती है, आयनिक बॉन्ड फॉर्म होने के लिए जो एनर्जी रिलीज़ होती है उसी को बोलते हैं lattice energy. और lattice energy जो होती है वो चार्ज पर डिपेंड करती है। कौन सा चार्ज भाई? ये ए बी के ऊपर वाला चार्ज या बी माइनस के ऊपर वाला चार्ज, उसकी बात कर रहे हैं हम लोग, है ना। क्योंकि कभी-कभी आपने देखा होगा ए प्लस टू भी कभी-कभी होता है ना, तो अगर ज़्यादा चार्ज होगा तो ज़्यादा एनर्जी रिलीज़ होगी, है ना, ये यही बात करना चाहते हैं। और <clears throat> अगर साइज़ ज़्यादा होगी, अगर एटम की साइज़ ज़्यादा होगी तो lattice energy कम रिलीज़ होती है। चलो चलो उसको भी डिटेल में पढ़ेंगे आगे, ये जस्ट ओवरव्यू वाला पॉइंट है। उसके बाद में हम क्या पढ़ने वाले हैं इसमें, हम पढ़ने वाले हैं कि जो कोवेलेंट बॉन्ड होता है वो कोवेलेंट बॉन्ड्स की अलग अलग थियरीज हम पढ़ने वाले हैं, जैसे कि V S E P R theory है ना, valence shell electron pair repulsion theory पढ़ने वाले हैं। उसके बाद में हम पढ़ने वाले हैं वी बी टी थियरी यानी कि वैलेंस बॉन्ड थियरी। इसके बाद में हम एम ओ टी थियरी भी पढ़ने वाले हैं, जो कि मॉलिक्यूल मॉलिक्यूल के अंदर का एक नई ऑर्बिटल बनाते हैं वो लोग, है ना। तो ठीक है, वो डिटेल में पढ़ने वाले हैं हम लोग। उसके बाद में इसमें एक्चुअली शेयरिंग से बॉन्ड होता है वो भी पता है। इसमें पोलर नॉन पोलर वाला के केस आता है, कैसे, जैसे कि मान लो कि जैसे कि फॉर एग्जांपल ए ने इलेक्ट्रॉन शेयर किया है और बी ने भी इलेक्ट्रॉन शेयर किया है। अभी इसमें क्या हो रहा है कि ए जो है वो मान लो कि ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। आ, चलो इसमें कोई एग्जांपल ही ले लेते हैं तो अच्छा रहेगा आपको, आई थिंक सो। तो आपको पता है कि फोन chlorobromo I S C P H है ना, phone chlorobromo I S C P H metal होता है, है ना। ये क्या लिखा मैंने, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ट्रेंड लिखा हुआ है, यानी कि ये सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और मेटल जो होता है वो सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। तो अगर मैं ऐसा कोई ले लूँ, मैं मान लो कि ओ एच यानी कि पानी ले लो, तो ये जो बॉन्ड होता है ना, ये वाला बॉन्ड, ये बॉन्ड जो होता है वो पोलर होता है। कैसा होता है? पोलर। क्यों होता है पोलर? क्योंकि ऑक्सीजन जो है वो जो बॉन्ड में जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ना, ये जो बॉन्ड है इसमें इलेक्ट्रॉन्स होते हैं ये वाला बॉन्ड में, तो वो इलेक्ट्रॉन्स को ज़्यादा खींचता है, इसलिए ये डेल्टा नेगेटिव बन जाता है और ये बन जाता है डेल्टा पॉजिटिव, यानी कि इसको बोलते हैं पोलैरिटी, राइट। तो ये जो बॉन्ड्स होते हैं उसमें पोलैरिटी होती है और वो बनते कैसे हैं? ओवरलैपिंग की वजह से, यानी कि एटॉमिक ओवरलैपिंग की वजह से। जैसे कि ऑक्सीजन होता है, यहाँ पे हाइड्रोजन होता है, पे ऑक्सीजन की कौन सी ऑर्बिटल होती है? ऑक्सीजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो होता है वो ऐसा टू पी ऑर्बिटल में होता है, जबकि हाइड्रोजन जो होता है उसका एस ऑर्बिटल होता है। तो इन दोनों का ओवरलैपिंग होता है कुछ ऐसी तरीके से, है ना। तो ये one S and two P का ओवरलैपिंग होता है, इसको बोलते हैं ऑर्बिटल का ओवरलैपिंग होना, राइट। चलो चलो, और इसके बाद में ये जो ओवरलैपिंग हो रहा है ना, <clears throat> उसी की वजह से उसमें बॉन्ड बनते हैं आ, को कंपाउंड्स के बीच में, ठीक है। चलो तो अभी आगे बढ़ते हैं कोऑर्डिनेट बॉन्ड की तरफ। कोऑर्डिनेट बॉन्ड जो है वो भी ऑलरेडी बता दिया मैंने भाई, है ना। चलो अभी लेकिन इन तीनों में से, तीनों प्राइमरी में से सबसे स्ट्रांग होता है आयनिक बॉन्ड। अच्छा, सेकेंडरी बॉन्ड की बात करते हैं तो अभी सेकेंडरी बॉन्ड होता है वो दो टाइप का होता है, एक होता है हाइड्रोजन बॉन्ड और दूसरा होता है वान डर वाल्स बॉन्ड। अच्छा, इन दोनों में कौन सा ज़्यादा स्ट्रांग होता है? तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होता है, है ना। अब हाइड्रोजन बॉन्डिंग कब कब होता है? जब सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कंपाउंड्स यानी कि फोन होता है। अगर कंपाउंड्स के अंदर फोन होता है तभी ये बॉन्ड बनते हैं। जैसे कि मान लो कि H F, H F compound जो है और यहाँ पे भी एक एच एफ है, तो इसके बॉन्ड, बॉन्ड ये इन दो मॉलिक्यूल्स जो है एच एफ के, इसके बीच में ये जो बॉन्ड है इसको हम बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्ड, राइट। सिमिलरली ये जो पानी होगा ना, पानी, तो पानी के दो मॉलिक्यूल्स के बीच में भी, पानी के दो मॉलिक्यूल्स के बीच में भी कौन सा बॉन्ड होता है भाई? हाइड्रोजन बॉन्ड होता है, है ना। इसको थोड़ा अच्छी तरीके से कर लेते हैं ताकि आपको समझ में आए। हाँ ठीक है, चलो इसके बाद में यहाँ पे करना पड़ेगा, ये होता है डेल्टा नेगेटिव, ये होता है डेल्टा पॉजिटिव, ये होता है delta negative, delta positive, delta positive, delta positive. चलो तो बॉन्ड जो होता है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, वो कैसा कैसा होता है? ऐसा, ये वाला है ना, ये वाला जो बॉन्ड है दो मॉलिक्यूल्स के बीच का, इसको ही हम बोलते हैं हाइड्रोजन बॉन्डिंग। और हाइड्रोजन बॉन्डिंग बहुत ही स्ट्रांग होता है बेटा, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बहुत ही स्ट्रांग होता है। और ये जो वान डर वाल्स बॉन्ड होता है, वो वान डर वाल्स बॉन्ड बेसिकली एक नॉर्मल सा सरफेस फिनोमेना है। सरफेस फिनोमेना है, इसका मतलब है कि मान लो कि आपका एक बार जे डबल ई में ही क्वेश्चन आया था कि इन दोनों में से इन दोनों मॉलिक्यूल्स में से किस मॉलिक्यूल्स का बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा, है ना? ऐसा अगर कोई पूछता है तो बॉइलिंग पॉइंट का मतलब होता है कि इस कंपाउंड्स का, इस कंपाउंड का, इसको बोलते हैं एक्चुअली नॉर्मल ब्यूटेन, है ना? चार कार्बन है तो नॉर्मल ब्यूटेन बोलेंगे, और इसको बोलेंगे आइसोब्यूटेन, इसको बोलेंगे आइसोब्यूटेन। अच्छा, तो अभी इन दोनों में किसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा हुआ, बॉइलिंग पॉइंट किसका ज़्यादा होगा, ऐसा क्वेश्चन था एक बार। तो कैसे सॉल्व करोगे भाई, इसका बॉइलिंग पॉइंट कैसे निकालेंगे नॉर्मल ब्यूटेन का? तो नॉर्मल ब्यूटेन दूसरा बना दो और अब ये ऐसा होगा और इसका बॉन्ड इसके साथ ऐसा होगा, तो आप देख सकते हो यहाँ इतना सारा एरिया दोनों ने एक दूसरे के साथ बॉन्ड के लिए टच किया हुआ है। जबकि बेटा अगर मैं आइसोब्यूटेन की बात करूँ, आइसोब्यूटेन की बात करूँ तो आप देख सकते हो, आप देख सकते हो कि इन दोनों को अगर मैं मर्ज करता हूँ तो सिर्फ इतना ही एरिया टच किया हुआ होगा, यानी कि ये बॉन्ड जो होगा वो कैसा होगा, इन दोनों के बीच का वीक होगा, और वीक होगा तो बॉइलिंग पॉइंट कैसा होगा उसका, डाउन होगा। थोड़ा सा टेम्परेचर दिया और वो उड़ गए, राइट, बॉयल हो गया। जबकि इसका इतना ज़्यादा एरिया वाला है, यानी कि वैन डर वाल्स फोर्स जो है वो यहाँ पे मोर होगा, है ना, ज़्यादा एरिया है तो यानी कि वैन डर वाल्स फोर्स जो है वो साइज़ पे डिपेंड करता है या फिर उसके नंबर ऑफ क्या बोलते हैं बेटा, सरफेस एरिया पे डिपेंड करता है ना, एरिया यानी कि जितना एरिया उसने ज़्यादा कवर किया उतना ही ज़्यादा होता है क्या उसका वैन डर वाल्स फोर्स, और बॉइलिंग पॉइंट भी हम उससे बोल सकते हैं। चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं भाई। इसके बाद में अभी बॉन्ड बनता क्यों है, लेकिन भाई बॉन्ड इसलिए बनता है क्योंकि हर एक को बनना होता है साधु संत। साधु संत का मतलब होता है नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन, है ना। नोबल गैस कौन कौन से होते हैं, हिनिया की जेरी, यानी कि ही नी आ की जेरी, यानी कि helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. तो सब लोगों को यही बनना होता है, राइट। इसलिए अगर ये बन गए तो एकदम स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होती है, इसलिए बॉन्ड बनता है। चलो तो सबसे पहले आता है इलेक्ट्रोवैलेंसी क्या होती है भाई, यानी कि किसी भी कंपाउंड ने कितने इलेक्ट्रॉन लूज या गेन किए, इसको बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रोवैलेंसी, ठीक है। उसके बाद में आयोनिक बॉन्ड जो होता है वो कैसे बनता है भाई, चलो समझते हैं। तो N A and C L कैसे बनना होता है, तो N A and C L दोनों का अगर दोनों मिल जाते हैं तो आयोनिक बॉन्ड बनता है, राइट। अच्छा, उसके लिए क्या चाहिए होता है हमें, इसके लिए क्या चाहिए होता है भाई, तो आयोनाइजेशन एनर्जी जो है वो लो होनी चाहिए। लेकिन उसके पहले सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा ये बॉन्ड हेबर साइकिल क्या होती है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो बॉन्ड हेबर साइकिल, ठीक है। तो बॉन्ड हेबर साइकिल को मैं यहाँ थोड़ा जूम कर रहा हूँ, I think it is okay.
सो, अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे ये जो Na है वो Na जो है वो सॉलिड स्टेट में है, उसको अगर मैं सब्लिमेशन एनर्जी दूंगा तो वो गैसियस स्टेट में आ जाएगा। अगर वही गैसियस स्टेट में जो है उसको अगर मैं एनर्जी दूंगा आयोनाइजेशन एनर्जी, तो उसका एक इलेक्ट्रॉन रिमूव होके ये क्लोरीन के पास पहुंच जाएगा और वो क्लोरीन को बना देगा सी एल में से सी एल माइनस, और जो सोडियम गैस था वो सोडियम प्लस बन जाएगा, आयन बन जाएगा। अच्छा ठीक है, यानी कि यहाँ सोडियम आयन बन गया और यहाँ क्लोरीन गैस बन गया, और इन दोनों के बीच में बेटा, इन दोनों के बीच में फिर बॉन्ड बनता है और उस टाइम पे lattice energy रिलीज़ होती है, है ना, lattice energy रिलीज़ होती है और जितनी रिलीज़ ज़्यादा होती है उतना ही बॉन्ड ज़्यादा स्टेबल होता है और बहुत मजबूत होता है। यानी कि जो एनर्जी मुझे डालनी पड़ रही है, यानी कि आयोनाइजेशन एनर्जी जो होती है ना, वो मुझे डालनी पड़ रही है सोडियम गैस में से सोडियम आयन बनाने के लिए, ये आई ई एनर्जी मैं खुद डालता हूँ बाहर से। जबकि ये जो सी एल गैस में से सी एल माइनस बनता है उसको बोलते हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, वो क्लोरीन खुद अपनी खर्च करता है, यानी कि अपनी एनर्जी वो लूज़ करता है। तो वो तो अच्छा है, जितना इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी ज़्यादा हो, जितना ज़्यादा रिलीज़ हो उतना अच्छा है, यानी कि जितना ई जी ई ज़्यादा होगा वो अच्छा होगा। और जो मुझे डालनी पड़ रही है आयोनाइजेशन एनर्जी वो लो होगी तो अच्छा है। और lattice energy जो कि रिलीज़ होती थी, जो कि रिलीज़ होती थी वो भी कैसी होनी चाहिए भाई, हाई होनी चाहिए, तो वो अच्छा है। अच्छा ठीक है, उसके बाद में भाई आयोनिक कंपाउंड्स जो होते हैं उसका प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, तो वो होते हैं यूनी डायरेक्शनल, यानी कि कोई डायरेक्शन नहीं होता। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि मान लो कि मेरे पास यहाँ पे है कोई C L compound, C L minus, तो उसके आजू बाजू में एक कंटिन्यूसली एक फोर्स होता होगा और जिसके पास एन ए प्लस अगर यहाँ से आप भी आए तो भी रिएक्ट करेगा, अगर एन ए प्लस यहाँ से भी आएगा तो भी रिएक्ट करेगा, है ना। जबकि वो चीज़, ये लिबर्टी थी वो एच सी एल में नहीं थी। एच सी एल का मतलब बेटा एच सी एल जो होता है वो ऐसा एक, उसमें एच जो होता है वो वन एस होता है और क्लोरीन जो होता है वो कौन सा होता है भाई, टू पी होता है। तो ये जो है ना वो ऐसा बनेगा तभी वो होगा। अगर मान लो कि ऐसा होगा और इसका ऑर्बिटल ऐसा होगा तो इन दोनों के बीच में अभी ओवरलैपिंग नहीं होगा, है ना, तो ये बॉन्ड नहीं बनेगा। यानी कि special direction is important in case of covalent bond. ये जो कोवेलेंट बॉन्ड है उसमें डायरेक्शन इंपॉर्टेंट है, जबकि ये जो आयनिक बॉन्ड है उसमें डायरेक्शन इंपॉर्टेंट नहीं है, क्योंकि उसमें हर एक साइड में सेम फोर्स चाहिए बस। जबकि ओवरलैपिंग जो होता है वो तो किसमें होता है भाई, कोवेलेंट बॉन्ड में होता है, है ना। तो ये आयनिक बॉन्ड जो है जिसकी हम बात कर रहे हैं अभी, उसमें हमें आ, कोई डायरेक्शन का रिक्वायरमेंट नहीं होता। कभी कहीं से भी एन ए प्लस आए वो क्लोरीन के साथ ईजिली जाके रिएक्शन कर लेगा। चलो ठीक है, इसके बाद में ड्यू टू इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव फोर्स, उसका बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट स्ट्रॉन्ग होता है। ठीक है, कोवेलेंट के कंपैरिजन में ये जो बॉन्ड होता है ना वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है।
चलो इसके बाद में वो सॉल्यूबल होते हैं पोलर सॉल्वेंट्स में। भाई पोलर सॉल्वेंट्स क्या होता है? पोलर सॉल्वेंट्स मतलब कि जैसे कि पानी, पानी जो होता है ना वो ऐसा होता है और इसमें होता है डेल्टा माइनस डेल्टा प्लस, यानी कि ये आप पोलैरिटी, इसको बोलते हैं पोलैरिटी, है ना, डेल्टा प्लस डेल्टा माइनस को बोलते हैं पोलैरिटी। तो पानी में ये सब जो आयनिक कंपाउंड्स होते हैं, आयनिक बॉन्ड्स होते हैं, वो सॉल्वेंट सॉल्यूबल होते हैं। जबकि नॉन पोलर सॉल्वेंट्स में, नॉन पोलर सॉल्वेंट्स मतलब कि जैसे कि मान लो कि बेंजीन, है ना, तो बेंजीन में कोई पोलैरिटी नहीं होती एक्चुअली, क्योंकि वो बना हुआ होता है सिर्फ कार्बन कार्बन का, है ना, ऐसा होता है बेंजीन जो होता है वो ऐसा होता है और उसमें कोई पोलैरिटी नहीं होती। तो पोलैरिटी नहीं होती तो भाई उसमें पोलर कंपाउंड्स यानी कि आयनिक कंपाउंड्स जो होते हैं ना वो डिजोल्व नहीं हो पाते इसमें, है ना, ये आयनिक कंपाउंड्स डिजोल्व नहीं हो पाते, जबकि पानी में डिजोल्व हो जाते हैं क्योंकि इसमें होती है पोलैरिटी। चलो, और ये गुड कंडक्टर्स भी होते हैं। गुड कंडक्टर्स किसके? आयनिक इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर्स होते हैं, क्योंकि उसमें आयंस होते हैं। भाई आयंस जो होते हैं वो इजीली इलेक्ट्रॉन्स को कंडक्ट कर लेते हैं और वो आगे बढ़ाते हैं। चलो ठीक है, उसके बाद में हम आगे जाएंगे तो कोवेलेंट बॉन्ड पे जाएंगे। कोवेलेंट बॉन्ड जो होता है वो ऑलरेडी हमें पता है कि भाई ए और बी के बॉन्ड बीच में बॉन्ड बना तो ये एक इलेक्ट्रॉन जो है वो ए ने दिया होगा और दूसरा इलेक्ट्रॉन जो है वो बी ने दिया होगा, तभी तो ये बॉन्ड बना है। ठीक है, अभी हम क्या करते हैं, Lewis dot रिप्रेजेंटेशन को देखते हैं, जो कि Kossel Lewis and octet rule के भी <clears throat> explanation करेगा। ठीक है, अभी नॉर्मली हाइड्रोजन जो होता है ना उसको हम ऐसा लिखते हैं, राइट, वन एस वन। अगर कोई मुझे पूछता है कि नाइट्रोजन का कैसा आएगा Lewis dot रिप्रेजेंटेशन, तो भाई पाँच इलेक्ट्रॉन होते हैं तो मैंने पाँच दिखा दिया है ऐसा क्रॉस करके। अच्छा, ऑक्टेट रूल क्या होता है? ऑक्टेट रूल होता है कि स्टेबल बनने के लिए सराउंडिंग में आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए बस, है ना। लेकिन इसमें हाइड्रोजन नहीं आएगा। हाइड्रोजन क्यों नहीं आएगा? क्योंकि हाइड्रोजन जो होता है वो तो डुप्लेट करता है, है ना, उसको तो दो इलेक्ट्रॉन चाहिए ताकि वो हीलियम बन जाए, यानी कि इसका एक्सेप्शन हीलियम होता है, हाइड्रोजन होता है, फिर बेरिलियम बोरोन भी आता है एक्चुअली, तो वो सब लिमिटेशंस आएगा ऑक्टेट रूल का। ठीक है, तो बेसिकली बात ये चल रही है कि यहाँ पे जो ये कार्बन है, ठीक है, ये कार्बन जो होता है वो टोटल चार बॉन्ड बनाता है। भाई क्यों चार बॉन्ड बनाता है? क्योंकि इसके पास होते हैं चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन। अच्छा, चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, इसी की वजह से बेटा, इसी की वजह से ये चार हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बना लेता है, है ना। तो ये चार बॉन्ड बना लिया उसने। अभी ये जो चार बॉन्ड बनाया, ठीक है ना, इसका अगर कोई पूछता है कि ये जो सी एच फोर है उसका Lewis dot रिप्रेजेंटेशन बनाओ, तो ये नॉर्मली हम ऐसे बनाते हैं, लेकिन इसका एक स्पेस, स्पेसिफिक मेथड है कि हम कैसे बनाना है। तो मेथड ये है बेटा कि अगर आपको ये करना है तो सबसे पहले इसका बैलेंस इलेक्ट्रॉन को गिन लो, है ना। उसके बाद में उसके बाद में इस, इसका सेंट्रल एटम जो है उसको चूज़ करो। सेंट्रल एटम नॉर्मली जो सबसे कम नंबर में होता है, सबसे लीस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और साइज़ में सबसे बड़ा होता है, उसको हम लोग चूज़ करते हैं as a central metal atom. दूसरा है हाइड्रोजन एंड फ्लोरीन कभी भी सेंट्रल मेटल एटम नहीं हो सकता, है ना। ठीक है, चलो तो इतना तो याद रखना ही रखना है, बाकी का हम देख लेंगे।
चलो इसके बाद में आ, ये एक चार्ज फाइंड आउट करने की फॉर्मूला है, वो जो मैं आपको बाद में एक्सप्लेन करता हूँ वैसे। चलो हम पहले एक काम करते हैं यार, आ, करते हैं हाइड्रोजन का Lewis dot structure. तो एच टू का Lewis dot structure यानी कि एक हाइड्रोजन में इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, वैलेंस इलेक्ट्रॉन एक, यानी कि दो में कितना होगा, दो। अच्छा ठीक है, सबसे पहले तो इसका स्केलेटन स्ट्रक्चर बना दो। स्केलेटन स्ट्रक्चर यानी कि ये और ये वाला, अच्छा ये बन गया। अभी क्या करो, अभी ये बॉन्ड में ऑलरेडी ये दो इलेक्ट्रॉन थे वो तो आ गए यहाँ और यहाँ, यानी कि ये तो आपका Lewis dot structure ready है। चलो ऑक्सीजन में क्या करेंगे भाई, ऑक्सीजन में पहले तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन निकालो। एक ऑक्सीजन में होता है छः, यानी कि यहाँ हमारे पास है बारह इलेक्ट्रॉन। पहले तो स्केलेटॉन स्ट्रक्चर बना दो स्टेप टू में, बना लिया जी बिल्कुल। इसमें हमने दो इलेक्ट्रॉन को यूज़ कर लिया, टोटल जो बारह थे उसमें से। अभी कितने बचे हमारे पास, दस। तो फिर सबसे पहले इलेक्ट्रॉन किसी एक को दे दो, यानी कि नॉर्मली हम चालू करते हैं सराउंडिंग को। तो ये सराउंडिंग को मैंने छः इलेक्ट्रॉन दे दिया जो दस था उसमें से, तो इसको कितने मिलेंगे भाई, चार मिलेंगे, है ना। चलो चार मिल गए, लेकिन अभी क्या हुआ कि इसका ये वाला इलेक्ट्रॉन, ये वाला जो ऑक्सीजन है उसके पास सिर्फ छः इलेक्ट्रॉन है। भाई छः इलेक्ट्रॉन कैसे हैं, चलो करते हैं यार। हम्म, तो इसके पास ये जो है वो चार और ये बॉन्ड वाले हैं वो दो, यानी कि टोटल इसके पास छः इलेक्ट्रॉन है। तो ऐसा जब होता है ना तब हम क्या करना पड़ता है कि ये जो है, ये जो बॉन्ड पेयर है, लॉन पेयर है सॉरी, इसको हम बॉन्ड पेयर बना देना पड़ता है, यानी कि सिंगल बॉन्ड को डबल बॉन्ड में कन्वर्ट कर लो, है ना। ऐसा कुछ था, इसको यहाँ जो लॉन पेयर था इसको कन्वर्ट कर दो और ऐसा डबल बॉन्ड बना लो, राइट। तो अभी देखो, अभी दोनों का ही साइड से आपका ये कंप्लीट हो चुका है। This is the आपका परफेक्ट स्ट्रक्चर। चलो इसके बाद में, इसके बाद में, इसके बाद में सी ओ थ्री का करते हैं। तो भाई सी ओ थ्री का कैसे करना है, C O three minus two का करना है अगर, तो टोटल बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना आएगा, कार्बन का होता है चार, इसका होता है ऑक्सीजन का छः इंटू थ्री और माइनस टू जो है इसकी वजह से दो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, यानी कि दो मैंने प्लस ऐड किए हुए हैं चार्ज की वजह से, तो टोटल आपका ट्वेंटी फोर आता है। अच्छा सबसे पहले क्या करना है, स्केलेटन स्ट्रक्चर बनाना है। स्केलेटन स्ट्रक्चर का मतलब क्या होता था, सी ओ ओ ओ, ठीक है। चलो स्केलेटन बना लिया। उसके बाद क्या करना था, हाँ इसके बाद ये बॉन्ड जो बनाए मैंने तीन बॉन्ड, एक, एक बॉन्ड, दूसरा बॉन्ड और तीसरा बॉन्ड, ये तीनों बॉन्ड के लिए मैंने कितने इलेक्ट्रॉन खर्च किए, छः इलेक्ट्रॉन खर्च किए। तो बाकी कितने इलेक्ट्रॉन बचे हैं, बाकी इलेक्ट्रॉन बचे हैं मेरे टोटल थे चौबीस, उसमें से छः इलेक्ट्रॉन खर्च किए, यानी कि मेरे पास बचे अठारह। अभी ये जो अठारह इलेक्ट्रॉन बचे ना, उसको मुझे सराउंडिंग एटम से चालू करना है। सबसे पहले इलेक्ट्रॉन हम देते हैं सराउंडिंग एटम को, ये याद रखना है। तो सराउंडिंग एटम है मेरा ये वाला और सेंट्रल एटम था मेरा कार्बन। चलो ठीक है, यहाँ तक मैंने कर लिया। चलो अभी मैंने इलेक्ट्रॉन्स तो सब जगह पुट कर लिया यार।
तो अभी क्या होगा, अभी देखो आप देख सकते हो कि कार्बन जो है उसका ख़त्म नहीं हुआ है, क्योंकि इसके पास है छः दो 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 यानी कि छः। तो अभी क्या करना पड़ेगा, अभी मुझे करना पड़ेगा, हम्म, अभी मुझे इसको काट के, इस वाले को काट के, ये जो है इसको काट के मुझे इसके इलेक्ट्रॉन्स को यहाँ उतारना पड़ेगा, है ना। तो चलो अभी सबका काम हो जाएगा भाई, अभी सबका काम हो जाएगा, यानी कि ये जो है वो अपना रेडी हो गया, है ना। लेकिन इसमें चार्ज लिखा नहीं है मैंने, तो अभी इसका चार्ज कैसे फाइंड आउट करते हैं, हम्म? तो चलो करते हैं यार। तो सबसे इजी तरीका तो क्या है भाई, अगर ऑक्सीजन जो होता है, अगर ऑक्सीजन जो होता है वो सिंगल बॉन्ड में होता है, अगर ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड में होता है तो उसका चार्ज होता है माइनस। अगर ऑक्सीजन डबल बॉन्ड में होता है तो उसका चार्ज होता है कोई भी, कोई चार्ज नहीं होता। अगर ऑक्सीजन का तीन बॉन्ड होता है तो इसका चार्ज होता है प्लस वन, राइट। तो उसका यूज़ करके हम लोग बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पे दो ऑक्सीजन का जो यहाँ सिंगल सिंगल बॉन्ड है, यानी कि यहाँ माइनस चार्ज होगा, यहाँ माइनस चार्ज होगा, कहानी ख़त्म हो गई, राइट। नहीं तो फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं, ये जो एक फार्मूला होती है ना, फार्मूला है कौन सी जी, ये वाला फार्मूला का फोर्स है V minus B minus sorry L minus B by two, है ना। तो यहाँ पे सो सॉरी यहाँ पे हाँ चलो, वी का मतलब है वैलेंस इलेक्ट्रॉन। भाई अगर मैं ऑक्सीजन की बात कर रहा हूँ, मान लो कि मैं किसी पर्टिकुलर इस ऑक्सीजन की बात कर रहा हूँ, इस ऑक्सीजन की, राइट, चलो इस ऑक्सीजन की बात कर रहा हूँ अगर मैं, तो इस ऑक्सीजन के सिंगल बॉन्ड है, अच्छा ठीक है, अभी सिंगल बॉन्ड है यानी कि कितने एक, एक बॉन्ड में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं भाई, दो, यानी कि इसमें मैंने जो बी है उसकी जगह एक बॉन्ड की वजह से दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे पुट कर लिए, क्योंकि सिंगल बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड में इलेक्ट्रॉन होते हैं दो। वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं ऑक्सीजन में, ये तो फिक्स ही होता है भाई छः, और लोन पेयर कितने हैं भाई, लोन पेयर देखो आ, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन, टोटल छः इलेक्ट्रॉन है इसके ऊपर, यानी कि यहाँ पे आएगा छः, तो इसका आएगा माइनस वन, है ना। इसी के लिए बेटा, इसी के लिए इस ऑक्सीजन के ऊपर माइनस वन चार्ज आएगा, है ना, इसी के लिए ये ऑक्सीजन जो है उसके ऊपर माइनस चार्ज आएगा, राइट। चलो तो ऐसे आप लोग ऑक्सीजन का चार्ज जो है वो फाइंड आउट कर सकते हो, ऐसे एक्चुअली सभी का चार्ज फाइंड आउट कर सकते हो, और वही यूज़ करके मैंने यहाँ सब लिखा हुआ भी है, so that you can use utilise very easily, ठीक है। यहाँ पे मैं कुछ कंपाउंड्स लिखे हुए हैं, ठीक है, तो आप क्या करो कि इसका खुद एक बार ट्राई करो, ठीक है, और कहीं पे भी गड़बड़ लग रही है then you can send me a text message. और चलो उसके बाद में कोई हटके कंपाउंड है तो हम करते हैं, चलो बाकी तो मुझे कुछ लग नहीं रहा है। हाँ चलो ये ओजोन का एक बार कर लेते हैं यार, ओजोन का कर लेते हैं।
चलो ओजोन का कैसे करना है, ओजोन है ना, ओजोन का मतलब होता है ओ ओ ओ। तो चलो ठीक है, ओजोन का पहले तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना आएगा भाई, ऑक्सीजन का सिक्स इंटू थ्री यानी कि अठारह इलेक्ट्रॉन आएगा। उसके बाद में क्या करना था, स्केलेटन स्ट्रक्चर बना लिया मैंने। अच्छा उसके बाद क्या करना था, उसके बाद उसमें सराउंडिंग एटम में इलेक्ट्रॉन्स को पुट करना है। लेकिन इसमें बॉन्ड बनाने में, ये जो बॉन्ड बनाया ना स्केलेटन, उसमें मैंने कितने इलेक्ट्रॉन खर्च किए, इसमें मैंने चार इलेक्ट्रॉन खर्च कर लिए। तो अभी मेरे पास इलेक्ट्रॉन बचे हुए हैं फोर्टीन, तो फोर्टीन का यूज़ करूँगा। सबसे पहले मैं सराउंडिंग को ख़त्म करूँगा। चलो ठीक है, कर लिया कर लिया कर लिया कर लिया और ये भी कर लिया। चलो ठीक है, उसके बाद में अभी लेकिन ये बीच वाला जो है उसका ख़त्म नहीं हो रहा है, बीच वाला ख़त्म नहीं हो रहा है, तो इसमें हम क्या करते थे, इसको काट देते थे और इसी को यहाँ पे पुट कर देते थे। चलो ठीक है, क्या इतना हो गया, इसके काम पर चल जाएगा? हाँ जी बिल्कुल चल जाएगा, सबका काम हो गया है ना। चलो सबका काम हो गया, सबका साथ सबका विकास हो गया। अभी क्या करना है, चार्ज फाइंड आउट करना है। अभी मैं तो यार मुझे, मुझे तो पता है कि भाई अगर ये ऑक्सीजन है उसने दो बॉन्ड बनाए हैं तो कोई चार्ज नहीं होगा। ये ऑक्सीजन ने तीन बॉन्ड बनाए हैं, एक दो और ये तीन, यानी कि इसके ऊपर चार्ज होगा बेटा प्लस का, है ना। और ये ऑक्सीजन जो है इसने कितने बॉन्ड बनाए हैं, एक ही, यानी कि इसके ऊपर चार्ज होगा माइनस का। बस तो हो गया चार्ज आपका, इसका स्ट्रक्चर रेडी, राइट। चलो तो अच्छा, इसको एक्चुअली हम लोग एक और बात है कि इसको हम लोग रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स भी बोलते हैं। इसका एक्चुअली क्या होता है कि कभी-कभी कोई जो है वो बोलता है कि नहीं मेरे को इस साइड में माइनस रखना है और यहाँ पे ऐसा करना है, राइट। तो ये दोनों स्ट्रक्चर जो है ना, इस ऑक्सीजन से इस ऑक्सीजन में ये जो माइनस चार्ज है वो ऐसे ऐसे फ्लिप फ्लॉप होता रहता है, राइट। देखो तो इसको बोलते हैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। क्या बोलते हैं, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, है ना। अच्छा ठीक है, तो ओजोन जो है उसका टोटल दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हैं जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे। अच्छा चलो ठीक है, उसके बाद में कुछ ऐसा मेजर नहीं है, आप खुद एक बार देख लो, मैंने ऑलरेडी वैसे इसमें लिखा हुआ ही है एवरीथिंग, तो आप इजीली कर सकते हो। अच्छा उसका पार्ट टू जो है इसका मैं बाद में वापस आता हूँ। चलो एक बात एक है, हाँ ये इंपॉर्टेंट है, ये जो सी ओ एस होता है ना, सी ओ एस, इसमें सेंट्रल मेटल कौन होगा भाई, सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिव यानी कि कार्बन। फिर तो आप कर लोगे यार, है ना, ओ सी एस, ये स्केलेटन स्ट्रक्चर बना लिया, फिर टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन को रखने के लिए मैंने डबल बॉन्ड बना लिया, तो इट इज़ वेरी ईजी यार, कर सकते हो आप। चलो इसके बाद में चलो आयोनिक बॉन्ड का थोड़ा और कर लेते हैं, जो कि हमने ऑलरेडी कर लिया है ना। तो अगर आपको कोई पूछता है कि एम जी ओ के लिए आप heat of formation find out करो, यानी कि बॉन्ड हेबर साइकिल को बनाओ, तो कैसे करेंगे? तो भाई एम जी होता है, है ना। चलो थोड़ा मैं जूम जूम करता हूँ। मैग्नीशियम जो सल्फ सॉलिड स्टेट में होता है उसमें अगर मैं सब्लिमेशन एनर्जी देता हूँ तो वो गैसेस फॉर्म में आ जाता है। उसको अगर मैं आयोनाइज करता हूँ तो वो एम जी प्लस में आ जाता है। उसको अगर और एनर्जी देता हूँ तो वो एम जी प्लस टू में आ जाता है। सिमिलरली, सिमिलरली ये ओ टू जो होता है ना, वो ओ टू को मैं तोड़ता हूँ तो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी देनी पड़ती है, तो मुझे एक ऑक्सीजन गैस मॉलिक्यूल मिलता है। अगर उसमें ये जो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निकला था वो यहाँ आ गया, ये इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन कैच कर लेता है और ये ओ माइनस बना देता है, है ना। अच्छा ठीक है, लेकिन ओ जो है वो और एक इलेक्ट्रॉन भी कैच करता है, तो उस केस में वो ओ माइनस टू बन जाता है, राइट। अच्छा, तो ये जो है इलेक्ट्रॉन अफिनिटी या फिर इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी भी बोलते हैं। इलेक्ट्रॉन गेन करने के लिए जो एनर्जी खर्च करनी पड़ती है उसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी। तो ये माइनस होती है नॉर्मली, हम लूज़ करते हैं इसको, राइट। और दूसरा इलेक्ट्रॉन जो हमें एक्सेप्ट करना है उसमें भी इलेक्ट्रॉन लूज़ होगा, राइट। अच्छा ठीक है, तो अभी हमारे पास क्या बन गया भाई, एम जी प्लस टू बन गया और ओ माइनस टू बन गया। अभी ये दोनों मिलके क्या बनाएंगे, एम जी ओ बनाएंगे, और उसी टाइम पे कुछ एनर्जी रिलीज होगी, उसको हम बोलते हैं लैटिस एंथैल्पी, ठीक है ना। तो उसका मैंने यहाँ पे एक इक्वेशन भी बनाया हुआ है, आप देख सकते हो, आप देख सकते हो भाई साहब कि यहाँ है, अ, सब्लिमेशन एनर्जी, यहाँ पे है ionization energy one I E two, यानी कि, अ, एम जी में से एम जी प्लस वाली, ये एम जी में प्लस में से एम जी प्लस टू वाली, डेल्टा ई यानी कि ये है बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, ये ई ए वन माइनस होती है। क्यों होती है माइनस भाई? क्योंकि, अ, जो पहला इलेक्ट्रॉन है वो हमें, अ, लूज करने में वो खुद ही कर लेता है, यानी कि ये जो होती है वो माइनस होती है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये जो ई ए टू होता है ना, ये ई ए टू जो होता है वो प्लस होता है। क्यों? क्योंकि पहला इलेक्ट्रॉन तो वो खुद ही खर-, खर्च कर लेता है, लेकिन दूसरा इलेक्ट्रॉन जो होता है वो अगर ऐड करना है तो हमें बाहर से एनर्जी देनी पड़ती है, यानी जो ई ए टू होगा वो कैसा होगा, प्लस, प्लस होगा, है ना। तो ऐसा इक्वेशन कभी-कभी पूछा जाता है, राइट। चलो और एक बात करते हैं यार, और एक बात करते हैं फैक्टर्स अफेक्टिंग लेटिस एंथैल्पी। तो लेटिस एंथैल्पी को कौन हेल्प करता है या, आ, तो लेटिस एंथैल्पी यानी कि N A plus and C L minus दोनों के बीच का जो फोर्स होता है ना, और डिस्टेंस अगर आर होता है तो फोर्स इज इक्वल्स टू, आप फिजिक्स में पढ़ चुके हो, K Q one Q two upon R square होता है, राइट। तो ये जो है, ये जो कंपाउंड है इसमें जो बीच वाला डिस्टेंस है इसको हम बोलते हैं आर, है ना। तो अगर डिस्टेंस ज़्यादा हुआ, यानी कि डिस्टेंस ज़्यादा हुआ तो ये फोर्स जो होगा वो कैसा होगा, लूज होगा, बराबर है, क्योंकि वो इन्वर्सली प्रोपोर्शन में होता है। जबकि ये क्यू वन क्यू टू क्या दिखाते हैं, क्यू वन क्यू टू दिखाते हैं, जैसे कि ये एन ए प्लस का ऊपर का चार्ज होता है ना, वो दिखाता है। जैसे कि ए एल प्लस थ्री हुआ तो ज़्यादा चार्ज होगा, है ना, इसका क्यू वन ज़्यादा है इसके कंपेरिजन में, तो वो दिखाता है। तो चार्ज ज़्यादा होगा तो भी lattice energy ज़्यादा रिलीज़ होगी, राइट। तो बेसिकली चार्ज पे भी डिपेंड करता है और साइज़ पे भी डिपेंड करता है ना, Q one Q two upon R square, है ना। तो अगर चार्ज ज़्यादा होगा तो भी एल ई ज़्यादा होता है, और आर अगर कम होगा, आर कम होगा यानी कि नज़दीक नज़दीक होगा, बॉन्ड जो होगा वो छोटा होगा, तो भी आपका, आ, क्या होगा, lattice energy, lattice energy जो है वो ज़्यादा रिलीज़ होगा। अच्छा, यानी कि अगर किसी भी एटम का साइज़ बड़ा है ना तो उसका लेटिस एंथैल्पी कैसा होगा बेटा, लेटिस एंथैल्पी जो होगा वो आ, कम रिलीज़ होगा, राइट, क्योंकि वो साइज़ बड़ा है, यानी कि डिस्टेंस जो आर होगा वो बढ़ जाएगा, डिस्टेंस आर होगा वो, ये आर जो है वो बढ़ जाएगा अगर साइज़ ज़्यादा होगा तो। चलो, तो ऐसा ही कुछ क्वेश्चंस मैं लेके आया हूँ। क्वेश्चन जो है वो ये है कि compare, है ना, compare lattice enthalpy of N A F, M G F two and L F three. अच्छा, और एक चीज़ मैं बोलना भूल गया कि अगर चार्ज एंड डिस्टेंस दोनों में अगर कंपैरिजन करना है तो ऑलवेज चार्ज जो होता है वो डोमिनेट करता है। चलो मैं आपको यहाँ समझाता हूँ क्या होता है। सोडियम, मैग्नीशियम एंड एल्यूमिनियम, ठीक है ना। अच्छा, तो साइज़ किसका कम होता है भाई? साइज़ कम होता है एल्यूमिनियम का, है ना। तो एज़ पर साइज़ अगर देखा जाए तो साइज़ कम यानी कि यानी कि आपका लेटिस एंथैल्पी ज़्यादा होगा, यानी कि इसके हिसाब से एल्यूमिनियम वाला कंपाउंड आना चाहिए। और एज़ पर चार्ज भाई एल्यूमिनियम का चार्ज होता है प्लस थ्री, जबकि सोडियम का होता है प्लस वन, तो उसके हिसाब से भी एल्यूमिनियम आना चाहिए, यानी कि दोनों केस में ही एल एफ थ्री ही आना चाहिए। Am I clear to you? चलो next question, N A two O, M G O, A L two O three. तो इसमें क्या करना पड़ेगा? uh, इसमें भी तीन आयन बनते हैं और भाई सेम टू सेम है, सेम टू सेम है, है ना। Lattice enthalpy is proportional to charge होता है, यानी कि ए एल टू ओ थ्री आएगा। चलो इन दोनों में क्या होगा, एल आई एल आई तो सेम है, इसमें ओ माइनस टू आएगा और एन माइनस थ्री आएगा। अभी देखो चार्ज किसमें ज़्यादा है भाई, एन में ज़्यादा है, यानी कि एन का सबसे ज़्यादा एंथैल्पी होगा, lattice energy होगा। N S C L K C L, भाई N S L K C L भी चार्ज तो सेम है, देखो plus one plus one minus one minus one, तो अभी इसमें चार्ज तो कंपेयर कर नहीं सकते, तो क्या कंपेयर करना पड़ेगा, साइज़। जिसका साइज़ कम होगा उसका ही लेटिस एंथैल्पी ज़्यादा होगा। तो साइज़ किसका कम है, सोडियम का या पोटेशियम का? भाई सोडियम जो होता है, है ना, ली ना की रब से फरियाद ग्रुप वन होता है ना, तो सोडियम पहले आता है जो कि छोटा होता है, अगर छोटा होता है साइज़ कम होती है तो जो एंथैल्पी होती है वो ज़्यादा होती है, राइट। चलो ठीक है, उसके बाद में क्या क्वेश्चन है भाई, उसके बाद में क्वेश्चन है कि आ, sodium fluoride, sodium fluoride N A B R, उसमें क्या होता है, चलो देख लेते हैं। अभी सोडियम तो फिक्स है, तो सोडियम तो हम कंपेयर करेंगे नहीं, चार्ज भी फिक्स है, F minus L minus B R minus, यानी कि चार्ज भी कंपेयर नहीं कर सकते, साइज़ भी कंपेयर करना पड़ेगा। भाई ब्रोमीन का साइज़ सबसे बड़ा होता है और बड़ा होता है यानी कि इसका सबसे एनर्जी कम होता है, राइट। चलो ठीक है, उसके बाद में यहाँ जाते हैं तो भाई क्या होएगा, N A F and M G C L two में, हाँ, ये थोड़ा देखते हैं। सोडियम प्लस आता है और इसमें एम जी प्लस टू आता है, तो इस तो बहुत ईजी है यार, एम जी प्लस टू वाला ही आएगा क्योंकि चार्ज ज़्यादा है, राइट। चलो इसमें आ, हाँ और एक क्वेश्चन है Lewis dot structure का, एच टू एस का कैसे बनाओगे, तो ये मैंने कुछ यहाँ बनाए हुए हैं, आप थोड़ा रिफर कर सकते हो। ये बेरिलियम जो है उसमें डुप्लेट ही <clears throat> करना होता है बेसिकली, ठीक है ना। और चलो उसके बाद में तो ये सब थोड़ा याद रखना पड़ेगा आपको कैसे करना है। H C double O H है, है ना यहाँ पे, तो ये भी एक कंपाउंड है जो आपको थोड़ा सम, समझ लेना है एक बार कि कैसे मैंने किया हुआ है, राइट। जैसे एस ओ थ्री है, S O S O three gas होता है, इसको एक्चुअली ओलियम भी बोला जाता है। S O three and H two S O four का मिक्सचर को ओलियम भी बोलते हैं। तो ये एस ओ थ्री का बेसिकली Lewis dot structure है। चलो इसके बाद में ओजोन का तो मैंने ऑलरेडी आपको दिखा ही दिया है, तो हम करेंगे नहीं अभी। अच्छा, अभी हमें करना है लिमिटेशंस ऑफ ऑक्टेट रूल, है ना। तो ऑक्टेट रूल की लिमिटेशंस क्या होती है, तो भाई हाइपोवेलेंट, हाइपोवेलेंट का मतलब होता है कि जो वैलेंसी होती है नॉर्मल कितनी होनी चाहिए, आठ, उससे भी कम वैलेंसी वाला बॉन्ड्स पाए गए हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल है बी एफ थ्री, भाई उसमें आप देखोगे ना तो बोरॉन जो है उसके पास तो सिर्फ छः इलेक्ट्रॉन ही है, दो दो और दो, तो भी ये कंपाउंड एग्जिस्ट करता है। कैसे करता है, इसमें एक्चुअली ऐसा होता है कि ये फ्लोरिन के पास जो लोन पेयर होती है ना वो ऐसे बैक बॉन्डिंग देता है, ऐसे ये इलेक्ट्रॉन बोलता है कि ये इलेक्ट्रॉन तू भी रख ले यार, ऐश कर, है ना। तो ये ऐसा मानता है, इसको बोलते हैं बैक बॉन्डिंग, इसको बोलते हैं बैक बॉन्डिंग, ठीक है। चलो, तो ऐसे बैक बॉन्डिंग की वजह से ऐसा हाइपोवेलेंट, हाइपोवेलेंट का मतलब होता है आठ होना चाहिए लेकिन छः ही होता है, राइट। सेंट्रल मेटल एटम के पास सिर्फ छः ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, फिर भी वो कंपाउंड एग्जिस्ट करता है। तो हाइपोवेलेंट जो है वो ऑक्टेट रूल समझा नहीं पाया था। अभी ऑक्टेट तो बोलता है आठ होने चाहिए, लेकिन इसके पास तो सिर्फ छः ही थे। अच्छा, इसके बाद में कुछ यहाँ एग्जाम्पल्स भी लिखे हुए हैं, तो इसको भी याद कर लेना है आपको। अच्छा, कुछ जो होते हैं हाइड्रोजन, बेरिलियम, बोरॉन, उसके पास सिर्फ डुप्लेट ही कंप्लीट होता है ना, क्योंकि वो भी हीलियम के पास है, तो वो चाहते हैं कि मैं हीलियम बन जाऊँ। अगर फ्लोरीन बनना जाए, फ्लोरीन के पास जो नियन है वो बनना जाएंगे तो बहुत इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, इससे अच्छा है कि वो हीलियम बन जाए, क्योंकि हीलियम भी तो क्या है, हीलियम भी तो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन वाला ही कंपाउंड है भाई। चलो उसके बाद में हाइपर वैलेंट, हाइपर का मतलब होता है ज़्यादा, जो होता है उससे ज़्यादा, यानी कि आठ होने चाहिए। सेंट्रल मेटल एटम के पास कितने होने चाहिए एज पर ऑक्टेट रूल, आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, लेकिन उसके पास होते हैं कभी-कभी ज़्यादा भी। For example S F six, अगर आप देखोगे ना तो यहाँ एस एफ सिक्स जो है उसने टोटल कितने बॉन्ड बनाए रखे हैं, छः बॉन्ड बनाए रखे हैं, है ना। तो छः बॉन्ड बनाए रखे हैं बेटा, इसके मतलब है इसके पास टोटल बारह इलेक्ट्रॉन हो गए, है ना। छः दूनी बारह, भाई बारह इलेक्ट्रॉन है, हम तो आठ की ही बात करते हैं, यहाँ तो बारह हो गए, है ना। तो कभी-कभी ऐसा कंपाउंड भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है, क्योंकि उसकी डी ऑर्बिटल होती है, जो एस होता है उसकी डी ऑर्बिटल होती है, वो खाली होती है, है ना, डी ऑर्बिटल उसकी खाली होती है। चलो यहाँ एक बार ड्रॉ करके दिखाता हूँ आपको कौन सी खाली ऑर्बिटल की मैं बात कर रहा हूँ। भाई एस का होता है एटॉमिक नंबर क्या होता है, एस का एटॉमिक नंबर होता है सोलह, और सोलह का मतलब होता है कि इस ये जो है वो नियॉन के बाद थ्री एस टू एंड यहाँ पे होता है थ्री पी फोर, ठीक है। अच्छा, थ्री पी फोर के बाद क्या आता है भाई, थ्री डी आता है ना। ये थ्री डी जो है वो बेटा ज़ीरो होती है, वो खाली होती है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ। और ये थ्री डी खाली होती है ना, वो भी कभी-कभी यूज़ कर लेती है बॉन्ड बनाने के लिए, है ना, ये यूज़ कर लेती है बॉन्ड बनाने के लिए। इसलिए सल्फर जो है ये कभी-कभी बहुत ज़्यादा बॉन्ड बना लेता है, जो उसकी कंपेरिजन है किसी और से करे तो बहुत ज़्यादा बॉन्ड बना सकता है, क्योंकि उसमें डी ऑर्बिटल खाली होती है उसलिए। और डी ऑर्बिटल जो खाली होती है उसी में वो बॉन्ड वाले इलेक्ट्रॉन्स को रिसीव करके बॉन्ड बना लेता है।
चलो उसके बाद में भाई नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन वाला होता है वो तो कभी बॉन्ड बनाना ही नहीं चाहिए, लेकिन ऐसा पाया गया है बेटा कि जेनॉन जो कि एक नोबल गैस है वो भी कभी-कभी बॉन्ड बनाता है, है ना, और कंपाउंड भी बनाया जाता है। Xenon F four, xenon O two F two, xenon काफ़ी ऐसे कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है ना। क्रिप्टॉन का बहुत कम पाया जाता है, लेकिन क्रिप्टॉन एफ टू भी लोग बोलते हैं कि होता है, बहुत ही कम अमाउंट में एग्जिस्ट करता है। अ, उसके बाद में बेटा एक फॉर्मेशन ऑफ ऑल इलेक्ट्रोमोलिक्यूल्स, मतलब कभी-कभी आप अगर देखोगे ना, अगर हम नेक्स्ट टॉपिक में वही लेने वाले हैं कि आप अगर एन ओ टू का स्ट्रक्चर देखोगे तो कुछ ऐसा होता है, यानी कि कभी-कभी, कभी-कभी एन ओ टू के पास सिंगल इलेक्ट्रॉन भी होता है, है ना। तो ऐसे ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल, ऐसे ऑड इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल्स होते हैं, वो एग्जैक्टली वो समझा नहीं पाया था, राइट। अच्छा, उसके बाद में हम कुछ आयनिक बॉन्ड्स जो होते हैं उसका कैसे करना है nomenclature, I am sorry, Lewis dot structure वो करने वाले हैं। तो भाई आयनिक बॉन्ड होता है ना, वो के होता है वो के प्लस फॉर्म में होता है और एस होता है वो माइनस के फॉर्म में होता है। लेकिन एस का ऑर्बिटल जो होता है उसमें आठ इलेक्ट्रॉन कंप्लीट होते हैं, जबकि के ने तो एक जो था वो गंवा दिया, उसको लूज़ कर दिया। तो ये जो स्ट्रक्चर्स है उसको थोड़ा समझ के याद रख लो, ये इंपॉर्टेंट है, बराबर है, बहुत ईजी है यार, है ना। जैसे M G C L two है तो आप ऐसे लिख सकते हो, राइट, एम जी को बीच में रख दिया और क्लोरीन क्लोरीन को बीच में रख दिया, ठीक है, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो। So it is very easy, you can use it. चलो उसके बाद में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है, जो भी जो कि थोड़ा इंपॉर्टेंट है स्पेशली जे डबल ई के लिए। तो और इलेक्ट्रॉन का Lewis dot structure है ना, तो उसमें हमारे पास दो केस है। एक केस है अगर ऑड इलेक्ट्रॉन है और उसके पास लोन पेयर नहीं है, है ना, विदाउट लोन पेयर, जैसे कि ये, जैसे कि C S C F three, उसमें आप देख सकते हो यहाँ पे सिर्फ एक डॉट है, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन है, उसके पास और कोई लोन पेयर बॉन्ड पेयर नहीं है, जैसे कि इसमें है। ये आप देखोगे ना तो इसमें देखो यहाँ पे दो लोन पेयर है, एक लोन पेयर है और एक सिंगल इलेक्ट्रॉन भी है, है ना। तो ये वाला जो कंपाउंड है उसमें क्या है, एक सिंगल इलेक्ट्रॉन है। तो सिंगल इलेक्ट्रॉन जब होता है ना तो हम देखते हैं कि जो सराउंडिंग एटम है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है या नहीं है। अगर ये ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है जैसे कि इस केस में, तो वो ये जो इलेक्ट्रॉन सिंगल है उसको खींच लेता है और उसको बॉन्ड में कन्वर्ट कर लेता है, और उसी की वजह से, उसी की वजह से उसका जो हाइब्रिडाइजेशन होता है, अच्छा हाइब्रिडाइजेशन होता है वो कितना आता है बेटा, चार आता है। अच्छा अभी आप बात बोल रहे हो कि, कि सर ये हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है वो तो समझाओ। तो बेटा हाइब्रिडाइजेशन का मतलब होता है जितने सिग्मा बॉन्ड होते हैं और लोन पेयर होती है ना उसका सम, है ना। यानी कि इसमें सिग्मा बॉन्ड किसको बोलते हैं, जैसे कि यहाँ पे अगर मान लो कि ऐसा है सी ओ, है ना, ये ऐसा कुछ था, ऐसा कुछ था, तो इसमें ये जो नीचे वाला पहला वाला बॉन्ड है, ये पहला वाला, इसको हम बोलते हैं सिग्मा, और ऊपर वाले दो है ना, इसको ये दोनों पाई पाई है ना, नीचे बीच वाला भी पाई है और ऊपर वाला भी पाई है, राइट। चलो तो सिग्मा बॉन्ड है उसको ही हम काउंट करते हैं हाइब्रिडाइजेशन। जो हाइब्रिडाइजेशन अलग से एक टॉपिक है जो मैंने समझाया हुआ है। अभी के लिए आप सिर्फ इतना याद रखो कि हाइब्रिडाइजेशन में हम सिर्फ सिग्मा बॉन्ड काउंट करते हैं और लोन पेयर को काउंट करते हैं, ठीक है।
तो आ, अगर और इलेक्ट्रॉन मॉलिक्यूल होता है तो ये जो होता है ना डॉट, उसको हम लॉन पेयर मान लेते हैं एज अ लॉन पेयर, और उसको भी काउंट करते हैं। तो इसीलिए बेटा तीन सिग्मा बॉन्ड है और एक लॉन पेयर है जो कि डॉट की वजह से यानी कि फोर आएगा, और फोर का मतलब होता है एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होता है, ठीक है। ये नेक्स्ट टॉपिक में आप समझ लोगे, अभी चिंता मत करो। चलो नेक्स्ट में जाते हैं। इस अगर मैं सी एच थ्री की बात करूँ बेटा तो इसमें भी ऐसा ही है, लॉन पेयर नहीं है लेकिन सिंगल इलेक्ट्रॉन है। तो सिंगल इलेक्ट्रॉन जब भी होता है हम क्या चेक करते हैं कि central metal and surrounding atom के बीच में कौन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। तो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इस केस में बेटा कौन है, कार्बन है, है ना। तो कार्बन जो है वो इलेक्ट्रॉन को बाहर जाने नहीं देता, यानी कि ये इलेक्ट्रॉन को अभी हमें गिनना नहीं है। किस में नहीं गिनना है, हाइब्रिडाइजेशन में, यानी कि अभी जो ये जो तीन सिग्मा बॉन्ड है, यानी कि तीन सिग्मा बॉन्ड, यानी कि जेड आएगा तीन, यानी कि एस पी टू आएगा, राइट। चलो अभी केस चेंज करते हैं और अभी ऐसा केस आएगा कि जिसमें आपका सिंगल इलेक्ट्रॉन के साथ साथ लॉन पेयर भी होगा, जैसे कि यहाँ पे है, है ना। तो इस केस में बेटा और कुछ करना नहीं है, अब जैसे ही ऐसा आया ना तो आपको ये इलेक्ट्रॉन को भूल जाना है, सिर्फ ये लॉन पेयर को गिनना है बस, है ना। तो ऐसा अगर आया तो क्या करना है, सिंगल इलेक्ट्रॉन जो है वो हाइब्रिडाइजेशन में पार्ट नहीं करेगा। इसका मतलब है कि इसमें मेरा हाइब्रिडाइजेशन आएगा, ये सिग्मा बॉन्ड है, ये सिग्मा बॉन्ड है और लॉन पेयर है, यानी कि टोटल तीन है, यानी कि एस पी टू आएगा। सी एल ओ थ्री में क्या आएगा, सी एल ओ थ्री में देखो बेटा, सी एल ओ थ्री में एक सिग्मा, दो सिग्मा, तीन सिग्मा, और इसको काउंट नहीं करना है, यानी कि आ, अच्छा यहाँ पे और एक चीज़ है, यहाँ लॉन पेयर तो था नहीं भाई, मैंने तो बोल दिया सिंपली, लेकिन यहाँ पे लॉन पेयर तो है नहीं, तो लॉन पेयर नहीं है तो फिर कौन सा रूल है, phone chlorobromo I S C P H, oxygen जो है वो ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, यानी कि ये इसको अभी हमें कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो इस केस में फिर क्या आएगा, इसको डॉट डॉट जो है उसको हम काउंट करेंगे एज अ लॉन पेयर, इसलिए इसका आएगा एस पी थ्री, बराबर ना, क्योंकि लॉन पेयर अभी इसमें नहीं रहा, पहले लॉन पेयर था ऊपर वाले में, इसलिए इसमें हम काउंट नहीं करते थे डॉट को, लेकिन अभी इसमें काउंट करना है। चलो सिमिलरली बहुत पूछा जाने वाला एन ओ टू का स्ट्रक्चर, तो भाई एन ओ टू का क्या आएगा, एन ओ टू का कुछ ऐसा Lewis dot structure आएगा। अभी इसका अगर आप करोगे ना तो इसमें आपको क्या करना पड़ेगा भाई, इसमें आपको हम्म, ये जो सिंगल इलेक्ट्रॉन है, ये जो सिंगल इलेक्ट्रॉन है उसको आप काउंट करना है कि नहीं करना है ये डिपेंड करेगा। किसके ऊपर डिपेंड करेगा भाई, डिपेंड करेगा कि ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है कि नहीं। हाँ बिल्कुल है, ऑक्सीजन जो है वो नाइट्रोजन से ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये इस यानी कि ये इलेक्ट्रॉन को खींच लेगा और इसको भी हमें गिनना पड़ेगा, यानी कि डॉट को भी गिनना पड़ेगा, है ना। तो ये डबल जो पाई है, पाई को तो नहीं गिनते, ये सिग्मा को गिनते हैं, ये सिग्मा है और ये लॉन पेयर वाला जो डॉट है उसको भी गिनते हैं, यानी कि एस पी टू आएगा। ये जो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है ना वो सब है रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर्स। बेसिकली जैसे कि मैंने बताया कि यहाँ एन ओ टू जो होता है उसका यहाँ सिंगल इलेक्ट्रॉन यानी कि यहाँ माइनस हुआ है ना, तो ये माइनस यहाँ पे भी आ सकता है, है ना। ये सब मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है।
चलो ठीक है, उसके बाद में हम लोग आज पढ़ेंगे ओवरलैपिंग के बारे में, है ना। तो ओवरलैपिंग क्या होता है भाई? ओवरलैपिंग होता है आ, दो जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स होती है ना उसका ओवरलैपिंग होना, है ना। जैसे कि मैंने बताया था कि वन एस ऑर्बिटल यानी कि हाइड्रोजन होता है और यहाँ पे मान लो कि है कार्बन, है ना। कार्बन में क्या होता है, टू पी ऑर्बिटल होता है, तो टू पी ऐसा कुछ होता है और वन एस होता है वो ऐसा होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इतना पोर्शन जो है उसमें इन दोनों का क्या हो गया है, ओवरलैपिंग हो गया है, है ना, ओवरलैपिंग हो गया है। तो इस केस में हम बोलते हैं, यानी कि हाइड्रोजन एंड कार्बन का जो बॉन्ड बना था उसको हम बोलते थे, क्या बोलते थे भाई, एक्सियल ओवरलैपिंग, है ना, एक्सियल ओवरलैपिंग। अगर लेकिन ऐसा टाइप का जो बॉन्ड, अगर ऐसा टाइप का कुछ ओवरलैपिंग होता है तो इसको हम बोलते हैं कोलेटरल ओवरलैपिंग, है ना, कोलेटरल। और उसके, उससे क्या बॉन्ड बनता है, उससे पाई बॉन्ड बनता है। जबकि ये वाला था एक्सियल ओवरलैपिंग, उससे हमें सिग्मा बॉन्ड मिलता था, राइट। तो सिग्मा बॉन्ड मिलता है और पाई बॉन्ड मिलता है। एक्चुअली डेल्टा बॉन्ड भी होता है एक, लेकिन हम उसको ज़्यादा डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि वो आपके सिलेबस में नहीं है। बेसिकली वो डी एंड डी का ओवरलैपिंग से बनता है, डी एंड डी का इंटरमिक्सिंग से होता है, जो कि फेस वाइज ओवरलैपिंग भी बोलते हैं, ठीक है। तो एक होता है एक्सियल ओवरलैपिंग जो कि एक एक्सिस में होता है ना, एक एक्सिस में होता है, जबकि ये जो होता है वो कैसा होता है, एक पैरेलल, पैरेलल में होता है। पैरेलल मतलब कि ये अगर एक्सिस है तो ये आप बॉन्ड देखोगे तो ये ऐसा मतलब कि 90 डिग्री पे होता है ऊपर की साइड में, राइट। इसके लिए इसको कोलेटरल ओवरलैपिंग भी बोला जाता है। एंड ये जो होता है वो 90 डिग्री पे बनता है बेसिकली, ठीक है ना, पाई बॉन्ड। तो P pi, P D and D D के बीच में बनता है, ठीक है। लेकिन ये कौन सा बॉन्ड बेटा, ये पाई बॉन्ड बनता है। अच्छा, लेकिन एक, एक और होता है डेल्टा बॉन्ड जो आपके सिलेबस में नहीं है, तो हम ज़्यादा इसमें जाने की ज़रूरत नहीं है। चलो उसके बाद में, उसके बाद में ए बी के बीच में अगर बॉन्ड हुआ तो सिग्मा बॉन्ड होता है, है ना। और ए और ऐसा हुआ तो ये इसको बोलते हैं सिग्मा बॉन्ड, और ये दोनों जो बॉन्ड है उसको हम पाई बॉन्ड बोलेंगे, है ना, दोनों पाई पाई है, ठीक है। यानी कि दो पाई, दो ए बी के बीच में यहाँ पे दो पाई बॉन्ड है और एक सिग्मा बॉन्ड है। अच्छा, इसमें क्या आएगा भाई, इसमें, इसमें कौन सा बॉन्ड बनेगा इस वाले केस में? तो भाई ये वाला है वो तो पी, पी पाई है और ये वाला है वो डी है, है ना। ये जो है वो डम्बल शेप है, ये डबल डबल शेप है, डबल डबल का मतलब होता है डी, यानी कि पी पाई डी पाई है ये, राइट। चलो ये वाला, ये जो है वो डबल डम्बल यानी कि डी पाई, और ये वाला है डी पाई, यानी कि दोनों का अगर एक्सियल, एक्सियल बोल रहा हूँ, कोलेटरल ओवरलैपिंग हुआ तो इसको बोलता है D pi D pi, right. तो ऐसे ही सब ओवरलैपिंग होता है। हम्म, और इसमें सबसे ज़्यादा अच्छा होता है पी पाई पी पाई का, क्योंकि वो सबसे कम छोटा होता है और अच्छा ओवरलैपिंग होता है उसमें। चलो उसके बाद में how many P pi P pi and P pi D pi bonds in S O two, अगर ऐसा क्वेश्चन आया तो आप क्या करोगे भाई, ऐसा क्वेश्चन आया तो, है ना, तो ऐसा क्वेश्चन आया तो आपको सबसे पहले करना है इसका एस जो होता है उसको बॉन्ड्स कितने बनाने हैं वो मुझे पता होना चाहिए। तो भाई एस ओ टू मुझे तो ये, ये बिल्कुल याद है कि भाई एस जो होता है वो ऐसा कुछ बना लेता है, है ना। तो या फिर एक आप, आप काम भी कर सकते हो, इसका Lewis dot structure बना लो और Lewis dot structure से भी आप ये बना सकते हो, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। चलो Lewis dot structure से मैंने ये बना लिया एस ओ टू का। इसके बाद में मैं क्या करूँगा भाई, इसके बाद में सल्फर को अगर चार बॉन्ड बनाने हैं तो नॉर्मली सल्फर का आप अगर यहाँ देखोगे ना तो ऐसा होता है, देखो नॉर्मली आप अगर सल्फर का देखोगे तो थ्री एस में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन ही अनपेड होते हैं। तो भाई बॉन्ड में वो पार्टिसिपेट करता है जो अनपेड होता है। ये दोनों इलेक्ट्रॉन अनपेड है, यानी कि इस केस में तो सल्फर सिर्फ दो ही बॉन्ड बना पाएगा, सिर्फ दो बॉन्ड बना पाएगा। लेकिन हमें तो बॉन्ड कितना बनाना है, ऑलरेडी देखा हमने एस ओ फोर में, एस ओ टू में चार बॉन्ड बना रहे थे। तो भाई एक काम करना पड़ेगा, ये इलेक्ट्रॉन को एक्साइट करना पड़ेगा। तो अगर मैं ये इलेक्ट्रॉन को एक्साइट किया और यहाँ पे भेज दिया तो अभी ये चार बॉन्ड बना सकता है बिल्कुल, है ना, ठीक है। तो चलो अब ये इस केस में चार बॉन्ड बनाएगा, तो मान लो कि एक ऑक्सीजन इसके साथ बॉन्ड बनाएगा, फिर दूसरा ऑक्सीजन इसके साथ बॉन्ड बनाएगा, है ना, और इसी ऑक्सीजन ने इसके साथ भी बॉन्ड बनाया हुआ था और इसी ऑक्सीजन ने इसके साथ भी बॉन्ड बनाया हुआ था। अब इसका नॉमेनक्लेचर करना है यार, और कुछ नहीं। आ, मान लो कि ये कौन सा होगा, ऑक्सीजन में कौन सा होता है भाई, ऑक्सीजन में सबसे ये टू पाई होता है ना, तो ये होता है, आई एम सॉरी, ये होता है टू, टू पी, है ना, ठीक है, यानी कि पी, यानी कि मैं इसको पी बोलता हूँ, ये इसको मैं पी बोलता हूँ। और ये कौन सा था, आ, ये वाला जो था वो कौन सा था, ये वाला भी पी था, है ना, तो ये हो गया पी पाई पी पाई। अच्छा, फिर यही इलेक्ट्रॉन, यही ऑक्सीजन ने यहाँ एक और बॉन्ड बनाया था, वो कौन सा होगा, वो भी होगा P pi P pi, right. So ये भी होगा पी पाई पी पाई। अच्छा, फिर ये वाला ऑक्सीजन ने, ये वाला जो था उसका पी पाई होता है और इसका भी होता है पी पाई, ठीक है, क्योंकि पी ऑर्बिटल है ना इसलिए। और यही ऑक्सीजन है इसके साथ यहाँ पे होगा बेटा डी पाई और यहाँ पे था पी पाई, यानी कि एक P pi D pi bond बनेगा, राइट। तो यहाँ पे मैं अगर आंसर लिखूंगा इसका तो आंसर आएगा कुछ ऐसा, आंसर आएगा कुछ ऐसा, आप देख सकते हो कि पी पाई पी पाई कितना बना था इतना, और पी पाई डी पाई कितना बना था इतना। तो आप ऐसे भी देख सकते हो, ठीक है। तो this is it. क्या मैंने यहाँ पे कुछ गलत कर दिया है, let me just check. Hmm, P pi P pi भाई यहाँ पे तीन आएगा ना, चलो ठीक है, बिल्कुल गलत किया था। चलो उसके बाद में, उसके बाद में क्या आएगा भाई साहब, इसके बाद में आएगा एस ओ थ्री का। तो एस ओ थ्री का भी आप खुद बना के देख सकते हो। इसको अगर छः बॉन्ड बनाना पड़ेगा तो छः बॉन्ड बनाने के लिए सल्फर जो है उसको दो बार एक्साइट करना पड़ेगा, है ना। और दो बार एक्साइट करेंगे तो अभी देखो छः अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हो गए बिल्कुल, है ना। तो ऑक्सीजन जो है, एक ऑक्सीजन इसके साथ बॉन्ड बनाएगा, है ना। पहले एक्चुअली क्या करो, सभी का एक एक बॉन्ड बना लो, मैं बोल रहा हूँ ये ऐसा वाला, पहले तीनों ही ऑक्सीजन का सिंगल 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 बॉन्ड बना लो, यानी कि देखो पहले मैंने ये बना लिया, फिर दूसरे ऑक्सीजन का, दूसरे ऑक्सीजन का मैं यहाँ बना लेता हूँ, और फिर तीसरे ऑक्सीजन का, तीसरे ऑक्सीजन का मैं यहाँ बना लेता हूँ। फिर आपको पाई बॉन्ड बनाना है। ये जो पिंक बॉन्ड है, मान लो कि ये सिग्मा बॉन्ड है, तो अभी ये जो ब्लू बॉन्ड बनेगा वो पाई बॉन्ड होगा, यानी कि अभी ये जो हो यहाँ पे पाई बॉन्ड, फिर यहाँ पे पाई बॉन्ड और यहाँ पे पाई बॉन्ड। अच्छा तो चलो मुझे को बताओ कि भाई ये लास्ट वाला जो बना वो कौन सा बना होगा, ये होगा डी पाई और ये वाला है पी पाई, यानी कि ये बना पी पाई डी पाई। अच्छा ये वाला कौन सा बना था, ये वाला, ये भी बना था पी पाई, क्योंकि ऑक्सीजन पी पाई में होता है, और ये वाला था डी पाई, यानी कि इसमें बेटा मुझे दो पी पाई डी पाई मिले हैं, इसमें मुझे दो पी पाई डी पाई मिले हैं। देखो आप देख सकते हो यहाँ पे ऑलरेडी लिखा हुआ है कि मुझे पी पाई डी पाई कितने मिले हैं, है ना। तो ऐसे कुछ मॉलिक्यूल्स का ऑलरेडी मैंने यहाँ पे किया हुआ है, आप स्क्रीनशॉट लेके एक बार खुद देखो, शांति से समझ लो कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, राइट। चलो उसके बाद में हम लोग जाते हैं हाइब्रिडेशन पे। हाइब्रिडेशन पे हम लोग एक काम कर रहे हैं, थोड़ा ब्रेक ले लेते हैं और नेक्स्ट सेशन में इसको कवर करते हैं, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर।